हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम आप लोग के लिए लेकर आए हुए हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट Objective Question जो 2023 में पूछा जाएगा। तो आप अगर क्लास ट्वेल्व में हैं, अगर आपका भी सब्जेक्ट बायोलॉजी है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इसमें हर रोज़ हम 30 क्वेश्चन लेकर आएंगे जिससे आपको फ़ायदा होगा प्रैक्टिस करने में। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है, अंडाणु बनने की विधि को कहते हैं। अंडाणु बनने की विधि को क्या कहते हैं? अंडजनन, ऊजेनेसिस कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए। ठीक है, चलिए अब दो नंबर क्वेश्चन कह रहा है, शुक्राणु बनने की क्रिया विधि को कहते हैं। शुक्राणु बन जो जब स्पर्म बनता है उसको क्या कहते हैं, उस क्रिया विधि को क्या कहते हैं? तो उस क्रिया विधि को शुक्र जनन कहते हैं। इसका आंसर भी चल जाएगा आपका ए। ठीक है, इसका भी आंसर ए जाएगा, शुक्र जनन कहते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है, अलैंगिक जनन में कितने जीव भाग लेते हैं? अलैंगिक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ना, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप चैप्टर वन में पढ़े होंगे, उसमें एक ही जीव भाग लेता है। ठीक है, असेक्सुअल अगर लैंगिक जनन हो उसमें दो भाग लेते हैं। ठीक है, तो इस अलैंगिक पूछ रहा है तो अलैंगिक में एक भाग। ठीक है, तो ये चार नंबर क्वेश्चन कह रहा है, पौधों में अलैंगिक जनन निम्न में से किस विधि द्वारा होता है? पौधा जो होता है ना उसमें बोर्डिंग द्वारा यानी मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पौधा में किसके द्वारा होता है? मुकुलन द्वारा होता है। तो इसका राइट आंसर जाएगा चार का ए। पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपका, कायिक जनन निम्न में से किस प्रकार होता है? कायिक जनन जो होता है आपका कायिक रिप्रोडक्शन होता है ना, कायिक जनन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन आपका जड़ से भी हो सकता है, स्तंभ, पत्ती। इसका आंसर जाएगा आपका क्या? पाँच का आंसर जाएगा डी। ठीक है, पाँच का आंसर डी जाएगा आपका। ये छः नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है, आलू में कायिक संरचना किसके द्वारा होता है? आलू जो होता है, आलू पत्तियां से, जड़ से, स्तंभ से, बीज से, स्तंभ से होता है। ठीक है, इसका राइट आंसर जाएगा आलू का, इसका राइट आंसर जाएगा आपका बी। ठीक है, सात, सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक ही फूल के भीतर परागकोश में पराग कणों के वर्तिकाग्र में पहुंचना क्या कहलाता है? तो उसको हम बोलते हैं, एक अगर कोई फूल है, ठीक है, और उसी के अंदर के परागकोश से परागकण निकलता है और उसी के वर्तिकाग्र पर पहुंचता है तो उसको सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं, यानी स्वपरागण बोलते हैं। ठीक है, तो सात का आंसर आपका जाएगा ए। आइए आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है देखते हैं।
आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है अंडाशय से अंडा निकलने की प्रक्रिया को कहते हैं अंडोत्सर्ग, ठीक है, अंडोत्सर्ग कहते हैं। मानव मादा, नौ नंबर में मानव मादा में अंडा का निषेचन कहाँ होता है? मानव मादा जो होता है ना फीमेल्स में एग का निषेचन फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है? अंडाशय में, गर्भाशय में, योनि मार्ग में, फैलोपियन नलिका में। तो इसका राइट आंसर जाएगा आपका फैलोपियन नलिका में निषेचन होता है, ठीक है, फैलोपियन नलिका में। इसका राइट आंसर जाएगा डी। ये दस नंबर क्वेश्चन करें, मानव नर में शुक्राणु भंडारण किस जनन अंग में होता है? शुक्राणु का भंडारण आपका, शुक्राणु का भंडारण किस जनन अंग में होता है? तो आपका एपिडिडिमिस में होता है, ठीक है, एपिडिडिमिस में, एपिडाइडिमिस में होता है। आइए ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है युग्मक में, युग्मक गैमिट, ठीक है, युग्मक में गुणसूत्र का सेट क्या होता है? युग्मक और एक युग्मनज होता है, ठीक है, तो युग्मनज जाइगोट को बोलते हैं। तो युग्मनज कैसे बनता है? जब फर्टिलाइजेशन होता है, नर और मादा दोनों मिलकर फर्टिलाइजेशन होता है ना, उसको युग्मनज बोलते हैं। युग्मक जब सिंगल रहता है गैमिट, जैसे मादा गैमिट हो या नर गैमिट हो, तो उसको क्या बोलते हैं? युग्मक बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर जाएगा आपका डी, ग्यारह का राइट आंसर डी जाएगा। आइए बारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है अलैंगिक जनन में जीवधारियों की उत्पत्ति कितने जनकों के भाग लेने से होती है? तो इसका एक जनक भाग लेने से हो जाती है अलैंगिक एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन दो, अलैंगिक एक। माता द्वारा दिए गए युग्मक और पिता द्वारा दिए गए युग्मक के संलयन से क्या बनता है? तो युग्मनज बनता है। अभी आगे क्वेश्चन में हम बताए हैं, इसका राइट आंसर जाएगा बी, ठीक है। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा नर युग्मक एवं मादा युग्मक बनते हैं कहलाती है निषेचन, युग्मक जनन, भ्रूण जनन, अकरण जनन, ठीक है। तो नर युग्मक और मादा युग्मक बनने की प्रक्रिया को हम युग्मक जनन कहते हैं। तो इसका राइट आंसर जाएगा चौदह का आपका सी, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है तीन परत वाली संरचना जिसके अंदर एक नई गुहा अंधर यानी केंट्रॉन बन गई होती है कहलाता है क्या? तीन परत वाली, तो ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला, विदलन, कोई नहीं। तो इसको आपका आंसर जाएगा आपका तीन जब परत बन गई है तो गैस्ट्रुला इसका आंसर जाएगा, ठीक है, बी। ये सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है वह जीव या पौधे, पौधा जिसका शरीर, जिसके शरीर में नर तथा मादा दोनों प्रकार के जनन पाए जाते हैं, क्या कहलाते हैं? स्पोर, युग्मन, उभयलिंगी, एकलिंगी। देखिए जैसे मान लेते हैं कोई भी पेड़ या पौधा हो, उसके ऊपर उसके अंदर नर भी हो और मादा दोनों भी, दोनों प्रकार के जनन पाए जाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? उभयलिंगी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर जाएगा आपका सी। सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सी जाएगा। ठीक है, सोलह नंबर आंसर का राइट आंसर आपका सी जाएगा। ये सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है किस प्रकार के जनन करने वाले प्राणियों, किस प्रकार के जनन करने वाले प्राणियों में अधिक विभिन्नताएं देखने को मिलती हैं? अधिक विभिन्नताएं आपका लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन, युग्मक जनन, कायिक जनन। हाँ, आपका जो विभिन्नता जो है ना, वेरिएशन लैंगिक जनन में होता है ना, जैसे आप हैं, ठीक है, जो विभिन्नता है वेरिएशन है, जैसे अलैंगिक जनन जो होता है ना उसमें वेरिएशन सेम होता है, यानी वो अपने जो भी पुत्र होता है वो अपने पिता के समान होता है, और लैंगिक जनन होता है जो भी पुत्र होता है अपने पिता के समान नहीं होता है। ठीक है, तो इसका सत्रह का आंसर राइट जाएगा ए, सत्रह का आंसर राइट जाएगा ए, लैंगिक जनन में विभिन्नता देखने को मिलती है। चलिए आपका अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है वह प्रक्रिया जिसके अंतर्गत जीव समजात शिशुओं को जन्म देकर अपनी प्रजातियों को निरंतर बनाए रखता है, क्या कहलाती है? जनन, रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन ही ऐसा चीज़ है जिससे अपने पीढ़ी को बनाए रखता है। ठीक है, आइए उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है जंतु जो शिशुओं को जन्म देते हैं क्या कहलाते हैं? शिशु को जन्म देते हैं जो कहलाते हैं जरायुज। ठीक है, जरायुज, बी नंबर आंसर आपका जाएगा। चलिए अंडे से लेकर वयस्क तक बनने की संपूर्ण प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अंडे से लेकर वयस्क तक बनने की संपूर्ण प्रक्रिया को गर्भधारण, निषेचन, परिवर्धन, गर्भधारण कहते हैं। अंडा जब बनता है उससे लेकर वयस्क तक बनने की प्रक्रिया को गर्भधारण कहते हैं। ठीक है, तो आपका बीस का राइट आंसर जाएगा ए जाएगा। इक्कीस नंबर को हो रहा है प्लाज्माटोमी। प्लाज्माटोमी, प्लाज्मोटोमी किस में होता है? हाइड्रा।
ओपेलिना, ओवेलिया, प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोटोमी आपका ओपेलिना में होता है, ठीक है, ओपेलिना में होता है। इसका राइट आंसर जाएगा सी। इक्कीस नंबर, बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसी अनिषेचित अंडज से बीज के विकास को क्या कहते हैं? अनिषेचित यानी अनिषेचित अंडज है ना, उससे बीज अगर बनता है तो उसको हम कहते हैं पार्थेनोकार्पी। पार्थेनोकार्पी क्या कहते हैं? पार्थेनोकार्पी। इसका राइट आंसर जाएगा बी। और तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है एक बीज पत्री में ग्राफ्टिंग बिरले ही सफल होता है क्योंकि क्योंकि एक बीजपत्री कैम्बियन वाहिनी होते हैं, ठीक है, कैम्बियन वाहिनी होते हैं। इसका राइट आंसर बी जाएगा तेईस का। ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता है लेकिन देख लीजिए। आइए चौबीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है एफाइरा लार्वा ऑरेलिया में पाया जाता है, इसका निर्माण किस विधि से होता है? एफाइरा लार्वा ऑरेलिया में पाया जाता है, इसका निर्माण जो होता है आपको रिजेनरेशन, विखंडीकरण, टूटन और स्ट्रोबाइलेशन। इसका राइट आंसर जाएगा आपका चौबीस का डी, एस्ट्रोबाइलेशन, ठीक है। आइए पच्चीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है जीरोन जीरोंटोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? जीरोंटोलॉजी जो होता है ना, उसमें आपका इंजन, इंजन का उपयोग होता है। इंजन, इंजन जो होता है इसका इंजन का अध्ययन होता है। ये छब्बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किसमें बिना निषेचन द्वारा प्रजनन की क्षमता होती है? बिना निषेचन द्वारा आपका मधुमक्खी में प्रजनन की क्षमता होती है, ठीक है। आइए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपका प्याज के युग्मक में गुणसूत्र की संख्या क्या होती है? सोलह होती है, याद हो, सोलह होती है प्याज में। आइए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसी अनावृत बीजी में इंडोस्पर्म भ्रूणपोष है। अनावृत बीजी पूछ रहे हैं, तो अनावृत बीजी में आपका इंडोस्पर्म जो होता है, अनावृत बीजी में त्रि ट्रिप्लोइड होता है, यानी त्रिगुणित। अट्ठाईस का आंसर आपका जाएगा सी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, पढ़ते रहिए। All the very best, thank you.